चावल का कारोबार करने वाली आंध्र प्रदेश की agri business firm Pattabhi agro food Bangladesh को सस्ती दर में 50,000 टन उबला चावल निर्यात करेगी। दरअसल पट्टाभी ने सबसे कम दाम की बोली लगाकर टेंडर अपने नाम किया है। बोली लगाने वालों में हल्दर वेंचर, बागड़िया ब्रदर्स समेत कई दिग्गज agri फूड कंपनियां शामिल थीं। इसके अलावा 50,000 टन चावल आपूर्ति का एक और टेंडर अभी खुलना बाकी है, जिसको लेकर कंपनियों में होड़ मची हुई है। बता दें कि कुछ सप्ताह पहले केंद्र सरकार ने चावल निर्यात पर लगे प्रतिबंधों और MEP को हटाया है, जिसके बाद चावल शिपमेंट में तेजी देखी जा रही है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बांग्लादेश सरकार की ओर से 50,000 टन उबले चावल की आपूर्ति के लिए जारी किए गए पहले टेंडर को पट्टाभी एग्रो फूड ने सबसे कम $477 प्रति टन की बोली लगाकर अपने नाम कर लिया है। इसके साथ ही सबसे कम बोली लगाने वाली कंपनी बन गई है। बता दें कि बांग्लादेश सरकार 5 लाख टन चावल खरीद की प्रक्रिया में है, जिसे 50,000 टन या इससे कम मात्रा में कई किस्तों में भेजा जा सकता है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक टेंडर में बोलनी लगाने वाले हल्दर वेंचर ने $499.77 प्रति टन की बोली लगाई। इसके अलावा हल्दर वेंचर्स ने 4 सोर्स भारत, म्यांमार, थाईलैंड और वियतनाम से चावल की आपूर्ति करने की पेशकश भी की। सूत्रों ने बताया कि टेंडर हासिल करने के लिए कंपटीशन इतना तेज था कि एक और बोली लगाने वाली फर्म बागड़िया ब्रदर्स ने $477.77 प्रति टन की दर से आपूर्ति करने की पेशकश की, जो सबसे कम बोली लगाने वाले पट्टाभी एग्रो से केवल $0.77 प्रति टन ज्यादा थी। मिली जानकारी के मुताबिक अन्य बोली लगाने वाली फर्म में SAL agri commodities ने $494.45 प्रति टन, एग्रोकॉर्प इंटरनेशनल ने $490.56 प्रति टन और Aditya Birla global trading Singapore ने $479.50 प्रति टन की बोली लगाई। बता दें कि 20 अक्टूबर को बांग्लादेश के खाद्य मंत्रालय ने CIF liner out term पर 50,000 टन गैर बासमती उबले चावल की आपूर्ति के लिए भारत की ओर से निर्यात प्रतिबंध हटने के बाद पहला वैश्विक टेंडर जारी किया था। इसमें से चटगांव बंदरगाह में 30,000 टन और मोंगला बंदरगाहों पर 20,000 टन की आपूर्ति होनी है। बांग्लादेश के खाद्य मंत्रालय ने 4 नवंबर को 50,000 टन के लिए एक और टेंडर जारी किया है, जिसे आगामी 18 नवंबर को खोला जाएगा। भारतीय चावल निर्यातकों ने कहा कि $490 प्रति टन के न्यूनतम निर्यात मूल्य को हटाने और निर्यात शुल्क को समाप्त करने के हालिया फैसलों ने उन्हें वैश्विक स्तर पर निर्यात करने में मदद की है। हालांकि इससे भारतीय निर्यातक कंपनियों के बीच कंपटीशन शुरू हो गया है।
चालू वित्त वर्ष में 30 सितंबर तक भारत का गैर बासमती चावल निर्यात 46.52 लाख टन तक पहुंच गया है, जबकि पिछले साल यह 68.81 लाख टन था। चावल निर्यातक संघ के अध्यक्ष BV Krishna Rao ने कहा कि खरीफ फसल की आवक जोरों पर है। निर्यात प्रतिबंधों को हटाने के सरकार के फैसले से अनाज बाजार में काफी नकदी लाने में मदद मिली है। रबी फसल की संभावनाएं भी अच्छी दिख रही हैं, इसलिए भारत को उम्मीद है कि वह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खोए हुए बाजारों को फिर से हासिल कर लेगा। Bureau report, Market Times TV.